प्यारे बच्चों, जय हिंद। आज का हमारा टॉपिक है causes of application of the law law of variable proportionate अर्थात घटते बढ़ते अनुपात के नियम के लागू होने के क्या कारण हैं, ये हम समझेंगे। आज हम ये वाला जो लॉ हमने कल पढ़ा था उसको हम समझेंगे कि इसके लागू होने के क्या कारण हैं, इसका महत्व क्या है, तीनों इसकी जो स्टेजेस हैं और इस लॉ को क्या हम पोस्टपोन कर सकते हैं, नियम का स्थगन। चलिए शुरू करते हैं। Causes of application of the law, घटते बढ़ते अनुपात का नियम है हमारा प्लस टू माइक्रो छठे चैप्टर का सातवां टॉपिक रहेगा ये, वीडियो नंबर अठतीस। तो जब हमने इस नियम के लागू होने के चार मुख्य कारण हम इसमें आज समझेंगे। पहला मुख्य कारण क्या है, इंडिविजिबिलिटी ऑफ फैक्टर, अर्थात साधनों की अविभाज्यता। इसका मतलब यह है कि साधनों की अविभाज्यता क्या है कि एक निश्चित सीमा तक उत्पादन करने के लिए उस वस्तु की कम से कम एक इकाई की आवश्यकता होगी। आपको मिनिमम वो एक रिक्वायरमेंट चाहिए ही चाहिए। जैसे हमारे पास विद्यालय में अगर प्रधानाचार्य महोदय एक दो पेज प्रिंट निकालते हैं दिन का, तो उनको एक प्रिंटर चाहिए। वो अगर दस हज़ार रुपये हम उस पर दस हज़ार रुपये व्यय करते हैं तो दिन के दो तीन पेज का हम काम निकालते हैं। उस पर हम चाहते तो पंद्रह बीस पेज पचास पेज भी रोज़ के निकाल सकते हैं। तो हमें एक पेज निकालें चाहे पचास, हमें एक प्रिंटर चाहिए ही चाहिए, तो उस पर हमें वो व्यय करना ही पड़ेगा। तो जितना ज़्यादा हम उसका प्रयोग करेंगे उसका यूज़ उतना ही ज़्यादा बढ़ता चला जाएगा। उत्पादन बढ़ान बढ़ने से क्या है कि उसकी लागत प्रति इकाई जो है वो घटती चली जाएगी और सीमांत उपयोगिता उसकी बढ़ती चली जाएगी, क्योंकि एक मशीन है उसका मिनिमम यूज़ एक है ही है। दूसरा क्या आ जाता है, फिक्स फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन, उत्पादन के स्थिर साधन। हमारे पास जो उत्पादन बढ़ाने के लिए हमने क्या लिया था, बंदे साधनों पर परिवर्तनशील साधनों को बढ़ाया था, अर्थात हमने परिवर्तनशील साधन अनुपात अप्लाई किया था। वेरिएबल फैक्टर को हम बढ़ा रहे थे, उससे हमारा उत्पादन जो है वो पहले बढ़ती दर से बढ़ता है, फिर समान दर से बढ़ता है, फिर लास्ट में घटने लगता है। कारण क्या है कि कुछ साधन हमारे फिक्स्ड है और उससे क्या होता है कि जब हम वेरिएबल फैक्टर को बढ़ा रहे थे, श्रमिकों की जो अनुपात है, भूमि जो हमारा फिक्स फैक्टर है, उस अनुपात में गड़बड़ हो रही है, अंतर घट रहा है, ये अनुपात गड़बड़ हो रहा है। तो शुरू में जो हमें बढ़ते प्रतिफल मिलते, जैसे हमने एक खेत में एक श्रमिक लगाया था तो वो इसका अच्छे से प्रयोग नहीं कर पा रहा था। जब हमने इसके दो तीन चार श्रमिक लगाए तो उसका उत्पादन हमारे लिए बढ़ा, बढ़ते प्रतिफल मिले थे। अगर अगर हम और लगाएंगे तो थोड़ी देर के लिए समान प्रतिफल मिलेंगे हमें, उसके बाद इसके घटते प्रतिफल प्राप्त होते हैं, क्योंकि कुछ साधन जो है ये हमारा फिक्स्ड है, कुछ साधन हमारे बंधे हुए हैं, जिससे और बढ़ाने से हमारे उसकी सीमांत उत्पादकता जो है वो कम हो रही है। तीसरा मुख्य कारण है more than optimum use of fixed factor, बंधे साधनों का इष्टतम से अधिक प्रयोग। उत्पादन बढ़ाने के लिए <coughs> हम परिवर्तनशील साधनों को बढ़ा रहे हैं। शुरू में स्थिर साधनों का कुशलता भी बढ़ी, लेकिन उसकी एक इष्टतम उपयोग है, उससे अधिक उसका उपयोग नहीं हो सकता। स्थिर साधन का इष्टतम से अधिक उपयोग जैसे जैसे हम परिवर्तनशील साधनों को बढ़ाते हैं तो बंधे साधन का गलत अनुपात जो वो बढ़ने लगता है, उसकी रेशियो जो है वो गड़बड़ हो जाती है, फिक्स फैक्टर पे ज़्यादा लोड पड़ता है, तो वो उत्पादकता जो हमें पहले बढ़ते प्रतिफल मिलते हैं फिर समान मिल जाते हैं, उसके बाद वो इसी कारण से हमें घटते प्रतिफल मिलते हैं। तो ये हमारा तीसरा मुख्य कारण है लॉ ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शन के अप्लाई होने का। चौथा आ जाता है इम्परफेक्ट सब्स्टिट्यूशन, अपूर्ण स्थानापन्न, अर्थात हम कर क्या रहे हैं, उत्पादन बढ़ाने के लिए परिवर्तनशील साधन को ही बढ़ा रहे हैं। तो इसका ये मुख्य कारण क्या है कि जैसे जैसे हमने उत्पादन बढ़ाने के लिए वेरिएबल परिवर्तनशील साधन को बढ़ाया, बंधे साधनों का ज़्यादा देर तक अधिक कुशलता से उपयोग होना संभव नहीं है। ये एक समय के बाद इसके प्रतिफल घटने शुरू हो जाएंगे, क्योंकि हम क्या कर रहे हैं, बंधे साधनों को स्थिर रख के परिवर्तनशील साधनों को ही बढ़ा रहे हैं। तो इस तरह से ये law of variable proportion apply होगा, पहले बढ़ते प्रतिफल फिर समान और घटते प्रतिफल। उसके बाद हमारा आ जाता है कि postpone of the law of variable proportion, क्या ये घटते बढ़ते अनुपात का नियम, इसको हम पोस्टपोन कर सकते हैं, स्थगित कर सकते हैं। इसमें हमने दो मुख्य वजह इसकी पढ़ते हैं, निरस्त नहीं कर सकते पर क्या हम पोस्टपोन कर सकते हैं। पहला क्या हमने समझा इसमें कि इंक्रीज इन प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी। नियम हमने जब लॉ ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शन समझा था शुरू में तो हमने उसकी एक मान्यता मानी थी कि उत्पादन की तकनीक में कोई परिवर्तन नहीं होता। तो अगर हम ये शर्त उसकी हटा दें कि टेक्नोलॉजी में चेंज हो रहा है, वो टेक्नोलॉजी इंप्रूवमेंट जो है हम अप्लाई कर दें, इस वजह से हम वो जो बढ़ते प्रतिफल का नियम है उसको थोड़ा और लंबा कर सकते हैं, समान प्रतिफल के नियम को थोड़ा और डिले कर सकते हैं, ताकि घटते प्रतिफल का नियम जो है वो देर से अप्लाई हो। इसको हम डिले कर सकते हैं, निरस्त नहीं कर सकते। तो पोस्टपोन थोड़ा ये हो सकता है इंक्रीज इन प्रोडक्शन टेक्निक, उत्पादन की तकनीक में वृद्धि के कारण। दूसरा एक और चीज़ संभव है इसमें, सब्स्टिट्यूशन ऑफ फिक्स फैक्टर। क्योंकि हम उत्पादन बढ़ाने के लिए परिवर्तनशील साधनों को बढ़ा रहे हैं, फिक्स फैक्टर जो है वही का वही है। अगर हम क्या करें, इस बंधे साधन का कुछ सब्स्टिट्यूशन या प्रतिस्थापन ढूंढ लें, तो वो कैसे संभव है? प्रतिस्थापन कैसे? जैसे हमने शिमला में हमारे स्कूल समय से दर्जी की एक दुकान थी, ए वन टेलर, तो उनके पास जैसे जैसे काम बढ़ता चला गया, उस एक कमरे में उन्होंने अपने साथ दो तीन चार कारीगर रखने शुरू कर दिए। अब क्या हुआ, जब चार कारीगर रखने तो काम और बढ़ता चला गया। अब ये इस कमरे को तो बढ़ा नहीं सकते, तो उन्होंने क्या इसका कि विकल्प क्या निकाला कि दस फुट हाइट थी कमरे की, उसी में आधे में फर्श डाल के सीढ़ी निकाल के यहाँ पे तीन कारीगर ऊपर बिठा दिए। तो कुल मिला के अब सात, चार की जगह पे सात कारीगर अब काम कर रहे हैं। अब उनका जो फिक्स फैक्टर था उसका थोड़ा सा उन्होंने क्या किया, विकल्प निकाला, अब प्रोडक्शन थोड़ा और बढ़ गया, तो ये थोड़ा सा पोस्टपोन हो गया। तो अगर हम ऐसा बने साधन का विकल्प निकालें तो ये लॉ जो है वो थोड़ा सा पोस्टपोन हो सकता है, डिले हो सकता है, घटते प्रतिफल के नियम थोड़े लेट आ सकते हैं, नीरस नहीं हो सकते कि हम कभी ना आए, ऐसा संभव नहीं है। इसके बाद लास्ट इसमें आ जाता है significance of the three stages of law of variable proportionate. तो घटते बढ़ते अनुपात के नियम की इसकी स्टेजेस हैं, तो इनका महत्व क्या है, क्यों हम पढ़ते हैं, किसके लिए महत्व है इसका? इसका महत्व है उद्यमी के लिए। क्यों है? पहली अवस्था में क्या महत्व है उसके लिए कि अन्य बातें समान रहने पर जब वो परिवर्तनशील साधनों को बने साधनों पर बढ़ा रहा है तो उसका कुल उत्पादन बढ़ती दर से बढ़ रहा है, तो क्यों नहीं वो उत्पादन कंटिन्यू करेगा। और दूसरा क्या है, सीमांत उत्पादन भी बढ़ रहा है और औसत उत्पादन भी बढ़ रहा है, तो इस स्थिति में वो क्या करेगा, अपना प्रोडक्शन कंटिन्यू रखेगा और बंद करेगा तो उसको लॉस होगा, तो ऐसा नुकसान वो नहीं चाहेगा, इसलिए पहली अवस्था पे वो कंटिन्यू करेगा, ये महत्व उसके लिए होगा। दूसरी स्टेज में जाने से क्या लाभ है उसको, ये ज़्यादा महत्वपूर्ण स्टेज है। क्यों? क्योंकि उद्यमी जो तब तक इसमें उत्पादन जारी रखेगा जब तक कि दूसरी अवस्था की वो लास्ट स्टेज नहीं आ जाती। क्यों? यहाँ दूसरी स्टेज में भी क्या हो रहा है, क्योंकि उत्पादन भले ही घट रहा है लेकिन बढ़ा है घटती दर से, लेकिन बढ़ तो रहा है। सीमांत उत्पादन भी घट रहा है लेकिन अभी भी पॉजिटिव है, धनात्मक होता है। औसत उत्पादन अभी इसमें सेकंड स्टेज में मैक्सिमम पे जाता है, उसके बाद घटना शुरू होता है। तो इसका मतलब है कि दूसरी अवस्था उसके लिए सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि जब तक इसकी दूसरी स्टेज की एंड नहीं आ जाती, लास्ट स्टेज नहीं आ जाती, तब उसको पता चलेगा कि मुझे यहाँ तक उत्पादन करना है। और तीसरी स्टेज में क्या होगा, वो प्रोडक्शन बंद करेगा, नो प्रोडक्शन। क्यों? उत्पादन, कुल उत्पादन कम होना शुरू हो गया है, मार्जिनल प्रोडक्शन जो है एमपी नेगेटिव हो गया है, एपी भी कम होना शुरू हो गया है, तो ये उत्पादन यहीं तक करेगा। इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।